दोस्तों, GST स्लैब के अंदर बहुत ही बड़े बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। इसका जो अपडेट है वो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। जैसा कि मैं आपको अपनी हर वीडियो में कहती हूँ, GST के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट चेंजेस हो रहे हैं और आगे आने वाले समय में GST लॉ के अंदर आप काफ़ी इंपॉर्टेंट चेंजेस देखने वाले हैं। तो सभी चेंजेस के साथ अपडेटेड आपको रहना है। तो अभी हम बात कर रहे हैं जो GST स्लैब के अंदर काफ़ी बड़े बदलाव होने वाले हैं। एट प्रेजेंट जो आपकी स्लैब है जिसमें रेट्स आपके हैं पाँच परसेंट, बारह, अट्ठारह और अट्ठाईस परसेंट। काफ़ी समय से ये न्यूज़ आप सुन रहे थे कि जो बारह और अट्ठारह परसेंट की जो स्लैब है इसको मर्ज किया जा सकता है और एक नया रेट जो है इसका निकल करके आ सकता है। तो GST रेट के अंदर अब ये इम्पोर्टेंट चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ नवंबर को ये मीटिंग है और इस मीटिंग के अंदर ये चीज़ें फाइनलाइज हो सकती हैं। हालांकि जो भी न्यूज़ निकल करके आई है, जो रेट्स निकल करके आई है, वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी। तो ट्वेंटी सेवेंथ को ये मीटिंग होने वाली है, जो रिपोर्ट होगी फाइनलाइज होगी और आगे जो आने वाली GST काउंसिल मीटिंग है उसके सामने ये रखी जाएगी। आने वाली GST काउंसिल मीटिंग में आपको ये बहुत ही बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे। तो अभी जो प्रपोज्ड रेट्स हैं वो है कि tax slab of five percent वाली जो आपकी टैक्स स्लैब है उसका रेट सेवन परसेंट किया जा सकता है, एटीन परसेंट का ट्वेंटी परसेंट किया जा सकता है। तो ये जो चेंजेस हैं ये आपको दिखाई दे सकते हैं। अभी जो मीटिंग होने वाली है उसमें ये फाइनलाइज हो सकते हैं। ये सिर्फ रेट्स जो है अभी प्रपोज किए गए हैं, इन पर अभी कोई फाइनल डिसीज़न नहीं लिया गया है, जो कि एक्सपेक्टेड है कि ट्वेंटी सेवेंथ को जो ये हमारी ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की मीटिंग है उसमें ये हो सके। तो tariff hike by twenty twenty five percent, तो ये चेंजेस आपको दिखाई देंगे। तो ये तो श्योर है कि टैक्स स्लैब के अंदर जो चेंजेस हैं वो होने वाले हैं, लेकिन क्या रेट्स होंगे, न्यू रेट्स, क्या चेंजेस होंगे, उसके लिए अभी आपको वेट करनी होगी, क्योंकि अभी ये चेंजेस फाइनलाइज नहीं हुए हैं। जैसे ही इनमें कुछ भी चेंजेस फाइनलाइज होते हैं वो आपके साथ हम डिस्कस करेंगे, वो आपके साथ सभी चेंजेस हम शेयर करेंगे। तो चलिए वेट करते हैं इन चेंजेस के फाइनलाइज होने का या फिर कुछ और इम्पोर्टेंट अपडेट आने का। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ।